एक बात बोलू, प्यार निभाना आना चाहिए, हो तो सब को जाता है। इश्का सर्मा के बारे में। चानेंगे इनके स्ट्रागल की कहानी और बहुत कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट्स इनके बारे में। तो वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाला है। एंड तक जरूर देखना। 4 अगस्ट 2004 को एक क्यूट सी बच्ची का जनम हुआ। जिसे आज आप कनिश्का के नाम से जानते हैं। इनकी फैमिली में मम्मी पापा के अलावा एक बड़ी सिस्टर भी हैं। जिनका नाम इश्का सर्मा हैं। और वो भी रील वीडियो बनाती हैं। लेकिन वो अभी इत 17 years की हो जाएंगी और ये 12th क्लास में बढ़ती हैं। कनिश्का को सुरू सही डांस, एक्टिंग का बहुत शोक है। ये बचपन सही अपने स्कूल में होते फंचन में पार्टिसिपेट किया गड़ती थी। इन्हें डांस, एक्टिंग का बहुत शोक है। और साथी साथ य हाँ, कोली मेरा फेवरिट प्लेयर है। हाँ, विराट अच्छा प्लेयर है। विराट भी अच्छा है, लेकिन कोली सबसे बैस्ट है। चलिए दोस्तो आप जान लेते हैं कि इन्होंने आपने सोशल मीडिया करियर की शुरुआत कब और कैसे की थी। इन्होंने अपने पर फॉलोवर 60K कमप्लीट हो गए और उसके बाद इन्होंने एक साल का गैप किया पूरे एक साल तक इन्होंने एक भी वीडियो पोस्त नहीं की उस टाइम ये अपने पढ़ाई पर फोकस कर रही थी क्योंकि ये 10th क्लास में थी और बोट्स के लिए भी पढ़ना था जिसकी इन्होंने सोलो वीडियो अपनी खुद के वीडियो बनाने की सोची और ट्रांजीशन वीडियो बनाने लगी जिसमें से इनका एक वीडियो वाइरल हो गया उस पर मिलियंस में वीव आए और 500K के करीब लाइक्स और टिक टॉक पर इनके 150K फॉलोवर्स हो गए लेकिन इंस्टेग्राम पर रील्स बनाने लगी दोस्तों आपको बता दूं कि इनके कुछी मंत में इंस्टेग्राम पर वन मिलियन फॉलोवर्स कंप्लीट हो गए क्योंकि इनकी रील्स इतनी चेदी से वारल हुई कि देखते इनके 100K से 1 मिलियन तक पहुच गए दोस्तों इनकी एक वीडियो पर 73 मिलियन व्यूज और 6.3 मिलियन लाइक्स हैं जो कि किसी क्रियेटर के लिए आम बात नहीं है इन्होंने हाली में अपना 1 मिलियन का सलिब्रेशन कंप्लीट किया है इनका एक यूट्यूब पर चैनल भी है जिस पर अभी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स न करने का है कणिशक्त परेशन ने किसे ने की शोड़ tulto related सब्सक्राइब कोई सब्सेल सकते हैं सच्छी बताई तो मुझे प्यार और शादी में घंटा इंटरस्ट नहीं है तो शादी चूड़ा और लहङए के लिए करू रेट नहींगा पहने का बड़ा शॉक है मैंसे